Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम 3rd class की गणित की पुस्तक गणित का जादू का चैप्टर 13 है, स्मार्ट चार्ट में आए हुए सभी सवालों को हल करना सीखेंगे। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए, क्या तुम कभी बगीचे में गए हो? हम्म, हाँ, अच्छा गए हो। तो फिर मुझे ये बताओ कि तुमने वहां किस किस रंग के फूल देखे? शाबाश, गुलाबी रंग के और लाल रंग के, है ना? क्या ज्यादातर फूल पीले रंग के थे? नहीं, ज्यादातर फूल गुलाब, गुलाबी रंग के, लाल रंग के, सफेद रंग के थे, है ना? हम्म, अब देखो बच्चों, चित्र में यहाँ पर अलग-अलग फूलों को देखो। अलग-अलग फूल दिखाए गए हैं ना? कितने तरह के फूल हैं? एक ये है, एक ये दो और एक तीन और चार। चार तरह के फूल दिखाई दे रहे हैं हमें। अब यहाँ पर ये तालिका दी गई है, हमें इस तालिका को पूरा करना है। फूलों का रंग, यहाँ फूलों का रंग दे रखा है और फूलों की संख्या बतानी है हमें कि नीले रंग के कितने फूल हैं, लाल रंग के, नारंगी, बैंगनी रंग के कितने कितने फूल हैं। हाँ तो बच्चों, ये बताइए ये कौन से रंग के फूल हैं? शाबाश, बैंगनी रंग के। और ये वाले कौन सा रंग है? नीला रंग है। और ये फूल हैं लाल रंग के। और इनका रंग बताइए, इन फूलों का रंग कौन सा है? शाबाश, नारंगी। ये नारंगी रंग के फूल हैं। अब हमें बताना है नीले रंग के कितने फूल हैं। तो चलो हम इनको काउंट करते हैं। देखो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ और एक फूल यहाँ इसके नीचे ये दब गया। देखो थोड़ा सा दिखाई दे रहा है ना ये यहाँ से, तो ये हो गए नौ। तो नीले रंग के फूलों की संख्या कितनी है? शाबाश, कितनी हुई? नौ, यानी कि नाइन। अब है लाल रंग। लाल रंग के फूल ये वाले, इनको काउंट करो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। कितने हो गए? सात, यानी कि सेवन। नारंगी रंग के फूल बताओ बच्चों कितने हैं, काउंट करो। शाबाश। हम्म, एक, दो, तीन, चार, पांच, ये है पांच, यानी कि फाइव। और बैंगनी रंग के फूलों को काउंट करो, बताओ कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। कितने हुए? दस। यहां पर हम लिख देंगे दस, यानी कि टेन।
अब ये देखिए, ये पेज नंबर है हमारा 176 और इसमें दे रखा है तालिका देखो और फूल बनाओ। तो यहाँ पर बच्चों, इसने पूछा है कि संख्या सबसे ज़्यादा है, यानी कौन से फूलों की संख्या सबसे ज़्यादा है तो ये हमें तालिका में देखना है। बताइए, इस तालिका में कौन से रंग के फूलों की संख्या सबसे ज़्यादा है? बैंगनी। बैंगनी रंग के कितने फूल हैं? दस। और कहाँ है बैंगनी रंग के फूल बताओ? ये रहे। और इनकी हमें यहाँ पर जो है फूल बनाना भी है। तो देखिए, ये फूल बना रखा है ना, इस तरह से हमें ये फूल बनाना भी है। ये बैंगनी रंग का फूल की संख्या ज़्यादा है और अब कितने हैं ये भी बताना है हमें। तो बताइए कितने हैं ये? दस। तो हमें यहाँ पर दस लिख देना है। अब आगे है, डैश की संख्या सबसे कम है। अब बताओ ये कितने हैं? तो सबसे कम फूल जो है वो बताओ कौन से वाले हैं? शाबाश, नारंगी। नारंगी है ना? तो नारंगी पाँच फूल है नारंगी के। तो ये वाले हैं नारंगी। इस तरह के हमें यहाँ पर फूल बना देना है। तो किस तरह से बनाना है ये फूल? ऐसे गोल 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 किया और ये बन गया नारंगी फूल। अब बताओ ये कितने हैं? तो नारंगी फूल कितने थे? हाँ पाँच। तो हमें यहाँ पर लिख देना है पाँच। अब आगे इसने कहा है कि डैश ज़्यादा है डैश से। कौन से फूल ज़्यादा है बताओ? शाबाश। हम्म देखो, डैश ज़्यादा है डैश से, ये कहा है ना इसने। हाँ बताइए अब। ये वाले जो हैं, नीले रंग वाले, नो है ना, और लाल फूलों से ज़्यादा है ये, नीले रंग लाल से ज़्यादा है। तो हमें यहाँ नीले रंग के जो फूल हैं उनका यहाँ पर इस तरह से चित्र यानी कि फूल बना देना है। ये फूल ज़्यादा है कौन से फूलों से बताओ शाबाश। हम्म अभी मैंने बताया था ना आपको, बताओ। हम्म नहीं पता, अभी बताया लाल फूलों से, ये लाल रंग के फूल थे, है ना। अब आगे इसने पूछा है डैश ज़्यादा है डैश से, तो यहाँ आएगा लाल ज़्यादा है, लाल फ्लावर ज़्यादा है, है ना। और किन से? नारंगी से। जो नारंगी रंग के फूल थे उन नारंगी रंग के फूलों से लाल फूल ज़्यादा हैं। आ गया समझ में? ये इस तरह से हमें कर लेना है। अब आगे देखो, हम सड़क पर क्या क्या देखते हैं। चित्र में ट्रैफ़िक का दृश्य देखो और आगे दी गई तालिका भरो। तो यहाँ देखो बच्चों, चित्र में ट्रैफ़िक का दृश्य दे रखा है, है ना। चौराहा है बीच में ये, और यहाँ से चार रास्ते जा रहे हैं। और आगे दी गई तालिका भरो।
तो हमें ये जो तालिका आगे दे रखी है, पेज नंबर 177 पर, ये तालिका हमें भरनी है। यहाँ देखिए अब है यात्रा का तरीका। तो देखिए इसमें दे रखे हैं पैदल चलने वाले लोग, साइकिल, स्कूटर और भी जो हैं, बस हैं, बैलगाड़ी है, कार है, ये भी हमें लिखने हैं। और कितने कितने साधन हैं ये यहाँ पर हमें लिखना है कि पैदल लोग कितने चल रहे हैं। तो हमें बताना है पैदल चलने वाले लोग। हमें क्या करना है, हमें इस ट्रैफिक वाले दृश्य में, चित्र में देखना है और देखेंगे कि पैदल चलने वाले लोग कितने हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच लोग पैदल चल रहे हैं। और देखिए पैदल चलने वाला, शाबाश, ये ठेला सब्जियों का सब्जी बेचने वाला है, ये भी पैदल चल रहा है। छह और एक ये सात है ना, सात लोग जो हैं वो पैदल चल रहे हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे पैदल चलने वाले लोगों की संख्या कितनी है, सात। अब आगे इसने कहा है साइकिल। देखिए साइकिल पर चलने वाले लोग कितने हैं, तो देखिए एक, दो, एक साइकिल पे ही इस पे दो है ना। और इस साइड भी देखिए ये साइकिल है, इस पर कितने बैठे हैं, एक, दो, तीन, तो तीन ये और दो ये, पांच। पांच लोग जो हैं वो साइकिल पर चलने वाले हैं। अब आगे है स्कूटर। तो यहाँ पर देखिए बच्चों स्कूटर कितने हैं हमें ये देखना है। देखिए शाबाश, ढूंढो स्कूटर को, एक ये है और एक ये, दो स्कूटर है ना, तो हम यहाँ पर लिख देंगे दो। अब आगे और क्या है इसमें, बस। अब बस लिखेंगे हम यहाँ पर, बस। और देखो कितनी बसें हैं बताओ, शाबाश, कितनी बसें हैं? हम्म, एक, दो, तीन और चार। बसों की संख्या कितनी है, चार। हम यहाँ लिखेंगे चार। अब उसके आगे है कार भी है इसमें और बैलगाड़ी भी है। अब कार, कार देख के बताओ मुझे शाबाश, कितनी कार है इसमें? एक ये कार है, एक ये रही दो, और, और ढूंढो शाबाश, एक ये रही है ना, तीन। और ढूंढो, है क्या? नहीं, और तो नजर नहीं आ रही। तो इसमें तीन कार है, हम यहाँ लिख देंगे तीन। बैलगाड़ी, अब बैलगाड़ी देख के बताओ मुझे शाबाश, इस चित्र में देखकर बताओ कि कितनी बैलगाड़ियां हैं। हम्म, नजर आई क्या? देखो शाबाश ध्यान से, ये रही एक बैलगाड़ी है, ये रहा बैल है ना, तो बैलगाड़ी की संख्या है एक।
अब आगे यहाँ पर दिया गया है कि इन प्रश्नों के जवाब दो। यहाँ जो प्रश्न दे रखे हैं, इस चित्र में आने जाने का कोई सा, कौन सा तरीका सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है? तो बच्चों, हमें बताना है कि इस चित्र में आने जाने का कौन सा तरीका सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है। कौन सा तरीका है बच्चों? तरीका का मतलब है बच्चों गाड़ी। तो हमें यहाँ पर गाड़ी देखनी है कि कौन सी गाड़ी ज़्यादा चलती। देखो, साइकिल पाँच, स्कूटर दो, बस चार, कार तीन और बैलगाड़ी है एक। तो सबसे ज़्यादा तरीका किसका है? साइकिल। पाँच दिखाई दे रही है ना हमें, तो हमें यहाँ पर लिखना है साइकिल। अब नेक्स्ट सम देखिए, आने जाने का कौन सा तरीका, यानी कि गाड़ी दे रखा है ना ब्रैकेट में, गाड़ी सबसे कम दिखाई दे रहा है। तो बताओ बच्चों, सबसे कम गाड़ी कौन सी दिखाई दी? हाँ, बैलगाड़ी है ना, बैलगाड़ी सिर्फ़ एक ही है यहाँ पर, तो हम लिखेंगे बैलगाड़ी। आगे है पैदल चलने वाले लोगों की संख्या डैश की संख्या से ज़्यादा है। पैदल चलने वालों की संख्या देखो कितनी है, सात। और किससे जो है ये संख्या ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है? साइकिल वालों से ज़्यादा है। तो क्या लिखेंगे? पैदल चलने वाले लोगों की संख्या साइकिल की संख्या से ज़्यादा है। अब ये वाला देखो, बसों की संख्या डैश की संख्या से कम है। तो बताओ मुझे, बसों की संख्या किसकी संख्या से कम है? शाबाश, बस है चार, किसकी संख्या से? हाँ, कम है पूछा है इसने, तो साइकिल से कम है। साइकिल कितनी है? पांच। तो बसों की संख्या साइकिल की संख्या से कम है, है ना, बस की संख्या कम, तो यहाँ पर लिखेंगे हम साइकिल। ठीक है बच्चों, तो आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके आगे वाला और जो सवाल आएँगे वो हम अच्छी तरह से समझेंगे। तो बच्चों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Online Study Hub को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपके पास मेरी वीडियो सबसे पहले पहुंच सके। तो बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सवालों के साथ, नए नए सवालों के साथ। तो बच्चों, बाय।